नमस्कार, फल्मी बीट मैं आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ कृतिका प्रियांका चूपड़ा के फांस के लिए एक बड़ी खबर सामने आई है और ये खबर उनके भाई सधार्थ चूपड़ा से जुड़ी हुई है क्योंकि बीते दिनों खबरे थी कि प्रियांका के भाई सधार्थ की शादी होने वाली है लेकिन अब ताजा खबर के मताबिक प्रियांका के भाई की शादी चल गई है अब आप सोच रहे होंगे भला वो क्यों तो चलिए आपको बताते हैं कि आखिरकार सद्धार्थ की शादी चलने की क्या वज़े सामने आई है। दिरसल बीते दिनों प्रियांका चोपड़ा जब मुंबाई आई थी तो यह कयास लगाए जा रहे थे कि एक बार फिर प्रियांका के घर जशन का मौका है। यह खास मौका उनके भाई सद्धार्थ की शादी का था। लेकिन आप रिपोर्ट आ रही है कि प्रियांका के भाई की शादी का जशन टल गया है। तरसल एमेरजनसी में होने वाली सर्जुरी की वज़े से चोपड़ा परिवार ने शादी की तारी को आगे बढ़ाद दिया है। इस शिता को सर्जुरी के बाद आराम की जरूरत है, ऐसे में अब परिवार के सदस्स से अगले महुरत के इंतिजार में है। आपको बताते कि सधार चोपडा की रोका सेरमनी 27 फरवरी को हुई थी इसके बारे में एक तस्वीर शेयर करते हुए प्रयांका चोपडा ने सोशल मीडिया पर बताया था प्रयांका की तस्वीरे सोशल मीडिया पर तेजी से वारल हो रही है प्रयांका चोपडा ने हाली में दोस्तों और फैमली के साथ कई तस्वीरे सोशल मीडिया पर पोस्ट की है इन तस्वीरों में इशामानी परिनिती चोपडा पीसी के साथ नजर आ रही है विल इस वीडिय इतना ही लेकिन आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा